नमस्कार साथियों, आज की अगर बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा एक नया कॉन्सेप्ट डेवलप किया गया, एक नए कॉन्सेप्ट को अनाउंस किया गया। तो हमने सोचा कि आप सबके साथ इस बिंदु को पूरी तरीके से चर्चा किया जाए कि आखिर ये बिंदु है क्या। सरकार की जब बात करते हैं तो उत्तर प्रदेश सरकार ने अनाउंस किया है कि आपके उत्तर प्रदेश के 15 ऐसे लोकेशन, 15 ऐसे शहर, 15 ऐसे जिले चिन्हित किए जाएंगे जहां पे फूड फॉरेस्ट आपका डेवलप किया जाएगा। तो अभी तक तो हम फॉरेस्ट के नाम से जानते थे, फॉरेस्ट मतलब जंगल, तो हमें जो बिंदु पता था वो जंगल को लेकर के पता था। लेकिन ये फूड फॉरेस्ट क्या होता है, क्योंकि फूड मतलब होता है खाना और जबकि फॉरेस्ट का मतलब होता है जंगल। तो क्या ऐसे जंगल तैयार किए जाएंगे जहां पे खाने के जंगल होंगे? ऐसी जंगल की संकल्पना तो हमें कभी ना सुनी है। तो इस कारण से इस पहलू को जानना हमारे लिए विशेष अनिवार्य हो जाता है। तो क्या है फूड फॉरेस्ट, इसके बारे में हम प्रमुखता से यहां पे बात करेंगे। उम्मीद करते हैं आप इस सेशन में जुड़ रहे होंगे, तो इस सेशन को अपने दोस्तों मित्रों के साथ लाइक शेयर भी करते रहेंगे। चलेगा, एक एक बिंदुओं की अगर बात करें तो ये आखिर फूड फॉरेस्ट कॉन्सेप्ट क्या है, सबसे पहली बात तो ये आती है। तो ध्यान रखिएगा, हमारे प्रदेश के अंतर्गत आपने सुने होंगे कि कई सारे फल पट्टी पाए जाते हैं। फल पट्टी मतलब क्या कि कुछ ऐसे विशेष जिले हैं जहां पे कुछ विशेष फलों को लगाया जाता है। जैसे एग्जाम्पल की बात करें तो आम की पट्टी, आम की पट्टी कहां पे है, तो आपके बिजनौर, अमरोहा और सहारनपुर, इन जिलों को हम आम पट्टी के अंतर्गत काउंट करते हैं। ऐसे एक दूसरे एग्जाम्पल की बात करें तो हमारे यहाँ पे जैसे अमरूद पट्टी, जहां पे अमरूद का बड़े स्तर पे उत्पादन होता है, तो ये संभल, रामपुर और बदायूं, इन जिलों में इसका नाम देखने मिलता है। तो जब हम अपने प्रदेश के फल पट्टियों की बात करें तो यहाँ पे ऐसे पौधों को डेवलप किया जाएगा, ऐसे बिंदुओं को चिन्हित किया जाएगा जो इसके अंतर्गत प्रमुख रूप से दिख मिलेंगे। खास करके अब होगा क्या, तो ये जो आपके पौधे होते हैं जो खास करके आपके फल उत्पादित करते हैं, और इसी तरीके से मान लेते हैं कोई नाइट्रोजन फिक्सन करने वाला दलहनी फसल की जब बात करें तो ये भी क्या होगा, इस फॉरेस्ट जो फूड फॉरेस्ट होगा उसमें पूरी तरीके से लगाया जाएगा नाइट्रोजन फिक्सिंग, जिससे क्या होगा कहीं ना कहीं आपके उर्वरक की भी डिमांड क्या हो इसके माध्यम से कम किया जा सके, उसके लिए दलहनी फसलों को लगाया जाएगा। जैसे हम मान लेते हैं एक जिले की बात करें गोरखपुर में, तो गोरखपुर में इससे फूड फॉरेस्ट का कॉन्सेप्ट क्या होगा, तो ध्यान रखिएगा इसके कई सारे चरण निर्धारित किए गए हैं। जैसे पहले चरण की जब बात की तो इसमें होगा क्या, तो जो फल देने वाले पौधे होंगे जैसे आम, अमरूद, अनार और पपीता, इस तरीके से पौधे को लगाया जाएगा। जब यह चरण सफल हो जाएगा तो फिर दूसरा चरण लागू किया जाएगा और यहां पे जामुन, बेर और छोटी जंगली फसलों को क्या किया जाएगा, यहां पे लगाया जाएगा। इसके बाद तीसरे चक्र की जब बात करते हैं तो उसमें दलहनी फसल जैसे अरहर, मूंग, उड़द, मटर और चना, इन सब की बुआई की जाएगी। इसके अलावा चौथे चरण की जब बात करें तो यहाँ पे औषधीय पौधे जैसे लेमन ग्रास, तुलसी, अश्वगंधा, हर्बल प्लांट वाले पौधे यहाँ पे लगाए जाएंगे। और पांचवें चक्र की जब बात करते हैं तो यहाँ से इसके अतिरिक्त जैसे गिलोय, अंगूर, दमबूटी और बेल, इस तरीके से प्रजातियों को क्या किया जाएगा, इसमें आपका लगाया जाएगा। उम्मीद करते हैं कि इस पहलू को आप समझ पा रहे होंगे कि ये जो पांच चरण होंगे इसमें अलग-अलग बिंदुओं के ऊपर आधारित करते हुए पौधे लगाए जाएंगे, जिसका सीधे लाभ क्या होगा, आपके पब्लिक अर्थात जनता को प्राप्त होगा। लोगों के हित की जब बात करते हैं तो इसके लिए क्या किया गया, अलग-अलग पौधों का चयन, जैसा कि हमने शुरू में एग्जाम्पल दिया कि फल छत जो फल पट्टी है उसके माध्यम से किया जाएगा, जैसे अमरूद पट्टी, आम पट्टी। तो उस तरीके से पौधों का जो चयन होगा वो जो हमारे प्रदेश में कृषि जलवायु होते हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में नौ कृषि जलवायु क्षेत्र है, तो उसके माध्यम से किया जाएगा कि किस क्षेत्र में कौन से पौधे का उत्पादन हम अच्छी तरीके से कर सकते हैं, तो उस कृषि जलवायु के अनुसार इसका चयन किया जाएगा। खास करके जैसे दलहनी फसल की जब बात करें तो इसमें प्राकृतिक रूप से नाइट्रोजन स्थिरीकरण करेगा। सीधी सी बात है, जमीन में उर्वरक की आवश्यकता हमारी क्या होगी, कम होगी, मतलब इसकी प्रतिपूर्ति हम सीधे पौधों के माध्यम से करेंगे। इसके अलावा चूंकि ये पौधे जो लगाए जाएंगे उसमें पौधों पर पक्षियां आके बैठेंगी। अब जब पक्षियां बैठेंगी तो वो बीट वगैरह करेंगी, वो भी एक प्राकृतिक खाद के रूप में क्या होगा, आपके पूरे जो क्षेत्र होगा उसमें कार्य करेगा। और फूलों पे आने वाली जो मधुमक्खी होंगी या तितली होंगी वह पूरी तरीके से क्या करेंगी, इसके परागण में अपनी हिस्सेदारी निभाएंगी। खास करके आपने विज्ञान विषय के अंतर्गत पढ़ा भी होगा कि जो आपके मेल और फीमेल का कॉन्सेप्ट होता है उसमें परागण का जो कॉन्सेप्ट होता है उसमें ये मधुमक्खी और तितली एक वाहक के रूप में क्या करती हैं, आपकी भूमिका निभाती हैं। तो इस कारण से इन पहलुओं को इस पर विशेष ध्यान दिया जाएगा। विशेष अब क्या होगा, चूंकि हमने बताया कि सरकार का कॉन्सेप्ट है फूड फॉरेस्ट का, अब ये फूड फॉरेस्ट कहां लगाए जाएंगे, तो हमने शुरू में चर्चा किया कि उत्तर प्रदेश के पंद्रह ऐसे जिलों को क्या किया गया, इसमें चयनित किया गया। तो ये पंद्रह शहर कौन-कौन से हैं, तो आप यहां नाम से देख सकते हैं कि जैसे बुलंदशहर, सहारनपुर, मेरठ, गाजियाबाद, बिजनौर, बदायूं, बरेली, रामपुर, संभल, मुरादाबाद, अमरोहा, साथ ही साथ शाहजहांपुर, पीलीभीत, गोरखपुर और गौतम बुद्ध नगर। तो इस तरीके से पंद्रह ऐसे शहर चुने गए हैं जहां पे इस फूड फॉरेस्ट को डेवलप किया जाएगा, जिसके माध्यम से लोकल जो आपकी आवश्यकता होती है, चाहे वो खाद्य फलों की बात हो, चाहे औषधीय पौधों की बात हो, या मिट्टी की उर्वरता की बात हो, चाहे दलहनी फसलों की बात हो, तो इन सब की जरूरत को पूरा करता हुआ यह कहीं न कहीं एक नया कॉन्सेप्ट आपके सामने देखने मिलता है। उम्मीद करते हैं ये जानकारी पसंद आई होगी। अगर इस जानकारी को आप पसंद करते हैं तो खास करके अपने मित्रों दोस्तों के पास भी शेयर करें। बाकी आप भी जानते हैं कि रोज रात नौ बजे आपकी यूपीजीके की धुआंधार क्लास होती है, तो उस क्लास में जुड़ने की पूरी पूरी कोशिश करें। आज के बिंदु को यहीं तक रखते हैं, बाकी मिलेंगे किसी एक नए पहलू के साथ। तब तक thank you, all the best.